Hello guys, welcome back to my channel. So guys आप देख सकते हैं आज मेरे सामने यहां पर रखा है टॉयज का बहुत बड़ा कलेक्शन। और गाइस इस कलेक्शन में बहुत सारी डिफरेंट टाइप की, बहुत ही यूनिक टाइप की, बहुत ही ज्यादा मजेदार मजेदार चीजें हैं। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारी सुपर रिमोट कंट्रोल कार है। यहाँ पर एक बहुत ही प्यारा गन सेट है जिससे हम ये प्लेन लॉन्च करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं डिफरेंट टाइप के Geometry box है, महंगे महंगे पेन है, यहाँ पे पॉकेट वाला पाउच है, फिडजेट स्पिनर है, योयो है, और यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टेशनरी आइटम है और बहुत सारी डिफरेंट टाइप की चीजें आज मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा। और आज मेरे पास यहाँ पे देखो भूत का बाप खजाना, यानी कि इनाम वाले पैकेट भी है। और गाइस दो पैकेट है, देखो बुलडोजर बाबा, दो पैकेट इसके हैं और दो पैकेट इसके हैं। तो आज मैं आपको इनाम वाले पैकेट भी दिखाऊंगा, यानी कि आज के इस वीडियो में बहुत सारी डिफरेंट टाइप की धमाकेदार चीजें आज मैं आपको दिखाऊंगा। इतनी सारी चीजों में से एक भी चीज आपको चाहिए उसका नाम आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि ऐसी वीडियो मैं लगातार आपके लिए बनाता रहता हूं। So guys one by one मैं आपको दिखाऊंगा। सो गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पे तो बहुत सारे टॉय हैं। सबसे पहली चीज जो मैं आपको दिखाऊंगा वो है गाइस ये देखो हमारे हाथ में एक बॉक्स जो कि कुछ ऐसा दिखाई देता है। और गाइस यहां पर लिखा है Eraser. इस बॉक्स के अंदर जितनी भी चीजें होंगी वो होने वाली है Eraser. तो जल्दी से मैं इसको ओपन करके आपको दिखाता हूं। बहुत ही क्रेजी चीजें आपको देखने को मिलने वाली है। तो गाइस यहां से मैंने इसको कर लिया ओपन। और गाइस ये देखो इसके अंदर में देखने को मिलने वाली है एस्ट्रोनॉट वाले डिजाइन वाली Eraser, ये देखो। और यहां पे देखो एक एलियन है, I think robot है ये, ये देखो ये कुछ इस तरह का रोबोट है। और गाइस देखो स्पेस में जाने वाला रॉकेट भी है यहां पर, है ना, कितनी अमेजिंग चीज। और गाइस ये सारी चीजें Eraser हैं। ये देखो स्पेसशिप भी है, वाह व्हाइट कलर में कितना अमेजिंग लग रहा है। और यहाँ पे ग्रीन कलर का एलियन भी है, ये देखो बहुत ही क्रेजी चीज है। और ये एक स्पेसशिप है जिसके अंदर एलियन आते हैं, है ना। और जिस और गाइस ये देखो ये भी एक एलियन है I think, ये देखो ये कुछ इस तरह का एलियन है। तो गाइस आप देख सकते हैं हमारे हाथ में एक दो तीन चार पांच छह सात, सात डिफरेंट डिफरेंट डिजाइन वाली Eraser जो कि बहुत ही ज्यादा अमेजिंग है। नेक्स्ट लेवल इनका डिजाइन है, यहाँ पे आप देख ही सकते हैं। ये देखो सबसे अमेजिंग मुझे एस्ट्रोनॉट लगा और ये एलियन लगा। सो गाइस आप देख सकते हैं काफी प्यारा सा ये बॉक्स है जिसके अंदर आपको टोटल एक दो तीन चार पांच छह सात Eraser देखने को मिलती है। तो गाइस इसको रख लेता हूं मैं साइड में। और इसके बाद गाइस मैं आपको दिखाता हूं हमारे पास है यहाँ पर ये देखो भूत का बाप खजाना के दो पैकेट। तो आज मैं इनाम वाले पैकेट जल्दी खोलता हूं, देखते हैं गाइस इनके अंदर से हमें क्या क्या इनाम देखने को मिलता है। तो गाइस सबसे पहले आप पैकेट का नाम देख सकते हैं, भूत का बाप खजाना, पांच रुपए इसका प्राइस है और कुछ इस तरह का ओवरऑल ये दिखाई देता है। यहाँ पर लिखा free gift with every pack, यानी कि हर पैकेट के अंदर गिफ्ट निकलेगा ही निकलेगा। तो गाइस पैकेट को मैंने फाड़ लिया है और देखते हैं गाइस आज हम कितने लकी हैं और हमें कितने गिफ्ट निकलते हैं। सो गाइस ये देखो इसके अंदर हमें देखने को मिलती है ये सारी चीजें, तीन चार चीजें हमें इसके अंदर देखने को मिली है। सबसे पहले गाइस ये देखो हमें एक टॉफी देखने को मिलती है, कच्चा आम फ्लेवर वाली टॉफी है। देखो कच्चा आम यहाँ पे लिखा है। <clears throat> और एक है डाबर हनी टस टॉफी। तो गाइस दो तो टॉफी निकली है और दो नकली नोट निकले हैं, असली हैं, देखते हैं। ओ गाइस ये तो नकली नोट हैं, बट ये बिल्कुल असली नोट जैसे दिखाई दे रहे हैं। देखो ऐसे आप मेरे हाथ में देखोगे तो आप में तो कोई नहीं बता पाएगा कि ये असली है नकली है, बट ये नकली है क्योंकि यहाँ पे लिखा है भार मनोरंजन मनोरंजन बैंक ऑफ इंडिया, यहाँ पे लिखा है भारतीय मनोरंजन बैंक, जो कि कुछ ऐसा दिखाई देता है। और इसके अंदर निकला एक एस नाम वाला चाबी का छल्ला, ये देखो, जिनका नाम एस से शुरू होता है उनके लिए काफी अमेजिंग चीज है। तो गाइस ये सारी चीजें एक पांच रुपए के पैकेट से निकली है, जो कि अपने आप में काफी ज्यादा अमेजिंग है। सो गाइस मजा आ गया, पैसा वसूल पैकेट है। इसको मैं यहाँ पे रखता हूँ। अब मैं ये वाला पैकेट ओपन करता हूँ, देखते हैं इसके अंदर क्या निकलता है। सो गाइस पैकेट को मैंने फाड़ लिया है और निकालेंगे सामान को बाहर। और गाइस इसके अंदर भी काफी चीजें हैं। वाह, इसके अंदर एक अलग गिफ्ट निकला है। इसके अंदर निकला है एक कुछ इस तरह का गिटार, टॉय गिटार निकला है गाइस, जो कि काफी ब्यूटीफुल लग रहा है देखने में, है ना, मजा आ गया। वाह यार, छोटा सा टॉय निकला है। और इसके अंदर भी गाइस नकली नोट है शायद, ये देखो दो सौ दो सौ रुपए के दो नकली नोट, यहाँ पे लिखा है दो सौ कूपन। तो बच्चों के खेलने के लिए तो काफी अच्छी चीज है। और साथ में निकला गाइस ये एक अलग टॉफी, मिंटो गोल मिंट च्यू टॉफी। देखो सो गाइस मजेदार बात यह कि इसके अंदर तीन टॉफी निकली है दो पैकेट में, और तीनों के फ्लेवर बिल्कुल अलग अलग हैं, है ना, पैसा वसूल चीज है बच्चों के लिए तो। सो गाइस इसको मैं रखता हूं साइड में। और गाइस हमारे पास है यहाँ पर ये देखो एक प्यारा सा gun, जिससे हम लॉन्च करते हैं ये वाले प्लेन। ये देखो, मतलब नॉर्मल जो gun होती है उससे हम क्या लॉन्च करते हैं, गोलियां, है ना, बट इससे हम लॉन्च करेंगे ये कुछ इस तरह के प्लेन। पहले आप gun का डिजाइन देख सकते हैं कैसा दिखाई दे रहा है, है ना। यहाँ पे आपको gun को मतलब प्लेन को लगाना होता है। टोटल तीन प्लेन हम एक साथ लगा सकते हैं, जो कि मैं आपको लगा के दिखाऊंगा। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, है ना। यहां से हम इसको करते हैं लोड और ऐसे चलाते हैं गाइस, ये देखो, है ना, ये किया लोड। और गाइस ये देखो, तो पहले मैं आपको इसका बॉक्स दिखाता हूँ। ये देखो हमारे पास है यहाँ पर इसका बॉक्स, जिसके अंदर हमें देखने को मिलता है टोटल चार प्लेन और एक gun. gun यहां पर रखी है, एक प्लेन यहां पर रखा है और तीन प्लेन यहां पर है। इसका नाम है air battle continuous launch gun. Three plus age वाले बच्चे इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और गाइस कैसे इसको यूज करेंगे, इंस्ट्रक्शंस यहां पर लिखे हुए हैं, देखो, है ना। चार सौ रुपए के आसपास आपको ये मिल जाएगा, चार सौ या पांच सौ रुपए के आसपास। तो इसको मैं रखता हूं साइड में। तो ना मैं इसके अंदर से प्लेन और निकाल के आपको दिखाता हूं। देखो टोटल तीन प्लेन हम इसके अंदर लगाएंगे और देखेंगे गाइस ये कैसा दिखाई देता है। तो गाइज ये हमारा gun, और इसके अंदर पहले मैं आपको एक प्लेन लगा के दिखाता हूं। ये देखो ये प्लेन, अब इसके अंदर सेट कैसे करेंगे, देखो यहां से हमें स्लाइड करना है कुछ इस तरह से, यहां पे इसके अंदर इसको सेट कर देना है। ये देखो यहां से गाइज थोड़ा सा मेहनत का काम है, अभी मुझे ज्यादा आइडिया नहीं हो रहा है इसको कैसे लगाते हैं, बट गाइज मैं यहां से स्लाइड करके लाता हूं और देखते हैं गाइज सेट होता है या नहीं होता है। और गाइज ये देखो यहां पर ये इसको गाइज मैं सेट नहीं कर पा रहा हूं, पता नहीं क्यों, बट मैं एक बार और कोशिश करता हूं कि कैसे सेट करेंगे। ये देखो यहां पर मैंने एक प्लेन सेट कर दिया जिसमें मुझे काफी टाइम लग गया। अब गाइस इसको करेंगे थोड़ा सा ऊपर, एक प्लेन यहां पर लग गया, अब दूसरा प्लेन भी हमें इसके अंदर सेट करना पड़ेगा, जो कि कुछ इस तरह से सेट होगा गाइस, है ना। ये थोड़ा सा पेशेंस वाला काम लग रहा है मुझे। और गाइस ये देखो दो प्लेन मैंने लगा दिए और दोनों प्लेन कितने अमेजिंग लग रहे हैं। और तीसरा प्लेन भी लगाते हैं, मतलब एक बार में हम इसके अंदर से एक एक प्लेन लॉन्च करके इसको यूज कर सकते हैं। तो टोटल तीन प्लेन मैंने लगा दिया यहाँ पर, जो कि काफी ब्यूटीफुल लग रहे हैं, है ना। अब इसको चलाते कैसे, देखो इसको हमें कुछ इस तरह से लोड करना है, पीछे की तरफ करके ऐसे करके, है ना। तो मैं इसको लोड करके आपको दिखाता हूं। मैंने इसको कर दिया लोड और प्लेन को मैंने यहाँ पर सेट कर दिया अच्छे तरीके से। अब इसको चलाते हैं, देखो बाहर मैं आपको चला के दिखा रहा हूं, यहीं पे चला के दिखा रहा हूं। थ्री टू वन गो।
और गाइज ये देखो एक प्लेन निकल के चला गया है। वाह, अब हम इसको करेंगे नीचे कुछ इस तरह से। देखो इसको मैंने कर दिया सेट। अब इसको दोबारा से लो, लोड करेंगे कुछ इस तरह से। देखो ये मैंने इसको कर दिया लोड और प्लेन को यहां पर करेंगे अच्छे से सेट। प्लेन गाइज यहां से हिल गया। अब इसको चलाते हैं, थ्री टू वन गो। और गाइज ये देखो दूसरा प्लेन भी चला गया। अभी लास्ट प्लेन मैं आपको चला के दिखाता हूं। ये मैंने इसको कर दिया रेडी, थ्री टू वन गो। ये देखो सो गाइज आप देख सकते हैं काफी प्यारा सा ये gun है। और गाइज Plane Launcher Gun है, ये इसकी सबसे ज्यादा अमेजिंग बात है। और जो प्लेन है उनकी क्वालिटी आप देख सकते हैं कुछ ऐसे दिखाई दे रहे हैं। तो गाइज ये काफी यूनिक टाइप का टॉय है। अगर आपको इस तरह का Plane Launcher Gun यूज करने का मन है तो गाइज मुझे कमेंट में बताना, मैं आपको बता दूंगा कि कैसे आप इसे खरीद सकते हैं। और गाइज हमारे पास है यहाँ पर ये देखो एक प्यारा सा, बहुत ही प्यारा सा टॉय जिसका डिजाइन आप देख सकते हैं काफी यूनिक सा डिजाइन है। बट गाइस ये ना एक Sharpener है। इससे पहले मैंने आपको बहुत सारी वीडियो में बहुत डिफरेंट टाइप के Sharpener दिखाए हैं। आज मैं आपको फिर से एक और Sharpener दिखा रहा हूं। यहाँ पे आप देख सकते हैं पेंसिल इसके अंदर डालेंगे। ये देखो मेरे हाथ में एक पेंसिल है जिसकी नोक मैंने आगे से फिलहाल तोड़ रखी है। तो यहां से पेंसिल डालेंगे और पेंसिल को शार्प करके देखते हैं। देखो इसका प्राइस हंड्रेड रुपीज के आसपास है I think. So guys जब पेंसिल शार्प हो जाती है आपका हैंडल ऑटोमेटिकली स्मूथ हो जाता है। देखो मेरा हैंडल स्मूथ हो गया। अब देखते हैं गाइस पेंसिल शार्प हुई है नहीं है। ये देखो गाइस पेंसिल को इतने कितना ज्यादा अमेजिंग तरीके से शार्प किया है, है ना। नॉर्मल Sharpener से पेंसिल इतनी अच्छी शार्प नहीं हो सकती है। बट गाइस जो ये Sharpener मैं आपको दिखाता रहता हूं इनका प्राइस तो ज्यादा होता है, लेकिन जब ये पेंसिल शार्प करते हैं तो गाइस पेंसिल बहुत ही अमेजिंग तरीके से शार्प होती है। देखो यहां पर सारा कचरा है और इसके अंदर ना कोई ब्लेड नहीं लगा होता, इसके अंदर एक मशीन लगी होती है जो कि पेंसिल को शार्प करती है। इस वाले का Sharpener मतलब जो ये Sharpener है इसका डिजाइन नॉर्मल सा है तो ये आपको हंड्रेड से वन ट्वेंटी रुपीज के आसपास मिल जाएगा। बट जो डिजाइनर Sharpener होते हैं वो मैंने आपको टू हंड्रेड टू फिफ्टी रुपीज तक के भी दिखाए हुए हैं, है ना। तो इसको मैं यहां पे रखता हूं। और हमारे पास है ये देखो कुछ इस तरह का एक प्यारा सा Eraser. पहले आप इसका डिजाइन देखो, ये पेन जैसा लग रहा है, है ना, बट ये एक Eraser है। ये यूनिकॉर्न वाले पैटर्न में आता है। देखो यहाँ पे यूनिकॉर्न बना हुआ है, यूनिकॉर्न लिखा भी हुआ है। और गाइस ये एक Eraser है। ये देखो इसको आप कितना भी बैंड कर लो ये टूटेगा नहीं, क्योंकि इससे आप कुछ इस तरह से पकड़ के पेंसिल का लिखा हुआ इरेज कर सकते हैं। इसकी पूरी बॉडी Eraser है। ये बहुत ही नेक्स्ट लेवल चीज हो गई। और आप इसको किसी बड़े Sharpener से शार्प भी कर सकते हैं। सो गाइस अगर आपने इस तरह का पेन स्टाइल Eraser यूज किया तो कमेंट में बताना। इसको मैं यहां पे रख लेता हूं। और गाइस ये देखो हमारे पास है कुछ इस तरह का प्यारा सा छोटा सा किसी एनिमल का पैर, ये डॉग का पैर लग रहा है शायद। यहां पे लिखा स्वीट स्माइल और कुछ इस तरह का ओवरऑल ये दिखाई देता है, है ना। इसको अगर मैं यहां से ओपन करूंगा तो गाइस ये देखो ये है गाइस एक Sharpener, है ना, जिससे आप पेंसिल को शार्प कर सकते हैं। तो टेन रुपीज इसका प्राइस है। इसको मैं यहां से करता हूं बंद। यहां से पेंसिल डालेंगे तो आप पेंसिल को शार्प कर सकते हैं। इसका डिजाइन आप देख सकते हैं कितना क्रेजी है और ब्लेड की क्वालिटी आप देख सकते हैं बहुत ही औसम है। टेन रुपीज में तो ये काफी क्रेजी चीज हो गई गाइज। इसको मैं यहां पे रखता हूं। और गाइज हमारे पास है ये देखो एक और Sharpener जो कि कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है। ये तो कोई कार्टून कैरेक्टर लग रहा है। यहां से पेंसिल डालेंगे तो पेंसिल को शार्प कर सकते हैं। और ओवरऑल इसका डिजाइन देखो बहुत ही क्रेजी नेक्स्ट लेवल Sharpener है गाइज। ये भी टेन रुपीज इसका भी प्राइस है। तो बहुत ही क्यूट सा लग रहा है गाइस ये, इसका डिजाइन मुझे सच में बहुत ही फनी लग रहा है। इसको मैं यहां पे रखता हूं। और हमारे पास है कुछ इस तरह का एक बुक Eraser का सेट।
ये देखो इसके अंदर हमें चार यहाँ पर बुक देखने को मिल रही है। और गाइस ये एक्चुअल में बुक वाले डिजाइन में आता है, बट इसके अंदर जितनी भी चीजें हैं Eraser है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो यहाँ से मैंने निकाल ली है। और गाइस पहले आप इनके कलर्स देखो कितने ब्यूटीफुल कलर्स हैं। टोटल चार Eraser हमें इसके अंदर देखने को मिलती है। ये देखो ये बुक जैसा इसका डिजाइन है, बट ये एक Eraser है, ये देखो है ना। इससे आप किसी भी एंगल से पकड़ के पेंसिल का लिखा हुआ इरेज कर सकते हैं। सभी कलर्स आप देख सकते हैं कितने ब्यूटीफुल लग रहे हैं। और मैं इसके अंदर वापस से इसको सेट कर दूं तो गाइस ये बन जाएगी नेक्स्ट लेवल एक बुक सेट। ये देखो देखने में बुक सेट लग रहा है, है ना, बट गाइस ये कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है कि गाइस ये बहुत ही क्रेजी लग रहा है, मतलब ये Eraser है। इसको मैं रखता हूं यहां पर। और हमारे पास है ये देखो एक कुछ इस तरह की आइसक्रीम वाले डिजाइन वाली Eraser, टेन रुपीज की Eraser है। यहाँ पे इसके अंदर आइसक्रीम स्टिक डली हुई है, ये देखो लकड़ की स्टिक है, बट जो पूरी बॉडी है ये Eraser है। अब मैं इसको यहां से लगाता हूं तो गाइस ये देखो ये बन गया है एक बहुत ही प्यारा आइसक्रीम। इसे आप किसी भी एंगल से पकड़ के पेंसिल का लिखा हुआ इरेज कर सकते हैं। तो इसको मैं रखता हूं यहां पर। और अब मैं आपको दिखाता हूं कुछ नेक्स्ट लेवल चीजें, जैसे कि गाइस हमारे पास है यहां पर एक यूनिकॉर्न वाला बहुत ही प्यारा सेट। ये एक स्टेशनरी सेट है जिसके अंदर आपको तीन चार चीजें देखने को मिलने वाली हैं जो कि बहुत ही क्रेजी होंगी और सारी चीजें यूनिकॉर्न वाले पैटर्न में होगी। तो पहले मैं इसको ओपन करता हूं। इसका प्राइस लगभग ढाई सौ रुपए से भी ज्यादा होगा। तो पहले मैं इसको निकालता हूं बाहर और मैं आपको दिखाता हूं गाइस हमें इसके अंदर क्या क्या देखने को मिलता है। सो गाइस ये देखो पूरा बॉक्स खाली हो गया। तो बॉक्स को रखते हैं साइड में। सबसे पहले हमें यहां पर देखने को मिलता है एक हाईलाइटर जो कि यूनिकॉर्न वाले पैटर्न में आता है। पूरे सेट के अंदर सबसे अमेजिंग चीज मुझे यही लग रही है गाइज, क्योंकि इसका जो डिजाइन है वो बहुत ही प्यारा है। और गाइज ये हाईलाइटर कैसे वर्क करता है देखो, इसको मैं यहां से ओपन करूंगा तो गाइज ये देखो यहां पर ये एक हाईलाइटर है, ये देखो यहां से आप इसको हाईलाइटर की तरह यूज कर सकते हैं, है ना। और तो और सबसे अमेजिंग बात है इसके अंदर एक कलर नहीं है, दो तीन कलर हैं। यहां से अगर आप ओपन करोगे तो गाइज ये भी एक हाईलाइटर है गाइज, ये देखो, ये देखो, है ना। और ये नीचे वाला जो ये भी एक हाईलाइटर है, ये देखो, वाओ बहुत ही क्रेजी चीज हो गई गाइज ये तो। और सबसे अमेजिंग बात है इसका डिजाइन, इसका डिजाइन मुझे इतना ज्यादा पसंद आया गाइज कि मैं आपको क्या बताऊं। इसको मैं रखता हूं यहां पर। और इसी के अंदर हमें एक चाबी का छल्ला देखने को मिलता है जो कि यूनिकॉर्न वाले पैटर्न में आता है। देखो ये यूनिकॉर्न वाले पैटर्न में एक प्यारा सा चाबी का छल्ला है और यहाँ पे लिखा भी हुआ है यूनिकॉर्न। और यहाँ पे इसके अंदर एक हमें हुक देखने को मिलता है, ये देखो, है ना। और यहां पर आप देख सकते हैं इसको आप चाबी के छल्ले की तरह जब आप यूज करोगे तो ये नेक्स्ट लेवल लगेगा, क्योंकि इसका जो डिजाइन है वो सच में बहुत ही ज्यादा क्यूट सा है। और हमें यहां पर देखने मिलता है कुछ इस तरह का Geometry box, जिसको हम पेंसिल बॉक्स भी कह सकते हैं। और यहां पर कुछ इस तरह के स्टिकर देखने को मिलते हैं जिसको आप कहीं पर भी चिपका सकते हैं। और ये सारे स्टिकर आप देख सकते हैं, यहां से आप अलग कर सकते हैं। ये स्टिकर दिखाई दे रहे होंगे, इसको मैं यहाँ पे रखता हूं। और जो हमारा पाउच है, इसको हम पेंसिल पाउच या फिर Geometry box का नाम भी दे सकते हैं। ये बहुत ही नेक्स्ट लेवल लग रहा है। यहाँ पे लिखा है यूनिकॉर्न आ हेल्दी लाइफ, यहाँ पे यूनिकॉर्न का पैटर्न बना हुआ है। यहाँ से इसको ओपन करूंगा तो गाइज ये देखो इसके अंदर हमें देखने मिलता है बहुत ज्यादा स्पेस।
ये देखो, वाओ, है ना। सो गाइस अगर आप इसको अकेले खरीदेंगे, सिंगल सिंगल खरीदेंगे तो आपको डेढ़ सौ रुपए के आसपास मिल जाएगा। कलर आप देख सकते हैं, डिजाइन आप देख सकते हैं, बहुत ही प्यारा है। तो मुझे तो गाइस ये पर्सनली बहुत ही ज्यादा पसंद आया। अगर आपने इस तरह के पाउच यूज किए हैं जिनको हम पेंसिल बॉक्स, पेंसिल पाउच या Geometry box कहते हैं, तो कमेंट में बताना, इसको मैं यहां पे रख लेता हूं। और गाइस हमारे पास एक बहुत ही प्रीमियम पेन मोंटेक्स कंपनी का एटलस गोल्ड पेन। ये देखो एटलस गोल्ड यहां पे लिखा है और इसका प्राइस पहले मैं आपको दिखाता हूं। ये देखो यहां पर इसका प्राइस है one fifty rupees. One fifty rupees का ये पेन है, डेढ़ सौ रुपए। अब मैं इसको ओपन करके आपको दिखाता हूं कि ये कितना प्रीमियम पेन होने वाला है। सो गाइस यहां से हमें इसको निकालना पड़ेगा बाहर। इसकी पैकिंग के अंदर यहाँ पे बॉक्स है एक, तो बॉक्स के अंदर है गाइस, इसको बाहर निकालने में थोड़ी सी मेहनत लग रही है। ये देखो यहां से इसको इतना हार्ड पैक कर रखा है इसको बाहर निकालने में। ये देखो यहां से मैं इसको खींच लेता हूं बाहर और गाइस हमारा पेन आ गया है बाहर। अब गाइस पेन की क्वालिटी देखते हैं कि पेन एक्चुअल में कैसा दिखाई देता है। ये देखो गाइस इसकी पैकिंग देखो, कुछ इस तरह की पैकिंग में था ये। यहां से मैंने इसको ओपन किया तो गाइस ये है हमारा पेन, एटलस गोल्ड पेन, जो कि मोंटेक्स कंपनी का आता है और कितना पतला सा पेन है। तो बॉक्स को मैं रख लेता हूं साइड में और जो हमारा पेन है वो कुछ ऐसा दिखाई देता है। अब मैं आपको इसको यूज करके भी दिखाऊंगा। तो इसको ऑन कैसे करेंगे, I think ऐसे घुमा के ऑन करेंगे। वाओ गाइस ये तो बहुत ही स्मूथ पेन है और बहुत ही प्यारा लग रहा है। इसकी क्वालिटी मुझे सच में नेक्स्ट लेवल लग रही है, है ना। तो गाइस यहां से हम एक ब्लैंक पेज ओपन करते हैं, हम इसको चला के देखते हैं। यहां से हम इसको ऐसे घुमाएंगे ना, देखो ऐसे, तो इसकी निब बाहर आ जाएगी। ये देखो आ गई बाहर। अब इसको चला के देखते हैं और गाइस ये तो बहुत ही स्मूथ पेन है। ये देखो वाओ, नेक्स्ट लेवल पेन है गाइस। वन फिफ्टी रुपीज इसका प्राइस है, बट गाइस प्राइस के हिसाब से बहुत ही अमेजिंग पैसा वसूल चीज है ये। इसके आगे से टिप आप देख सकते हैं, कुछ ऐसी इसकी टिप है और ये गोल्ड कलर में है, है ना। ये देखो पीछे से हम इसको घुमाते हैं तो इसकी टिप आगे से अंदर पीछे हो जाती है कुछ इस तरह से। तो गाइस ये पेन तो मुझे बहुत ज्यादा पसंद आया और इसकी प्रीमियम पैकिंग भी मुझे बहुत ज्यादा पसंद आई। यहां से मैं इसको पैक करके आपको दोबारा दिखा देता हूं। ये देखो ये है इसकी पैकिंग जो कि अपने आप में नेक्स्ट लेवल है, है ना। मजा आ गया। डेढ़ सौ रुपए का पेन है, बट गाइस पैसा वसूल चीज है। इसको मैं यहां पे रख लेता हूं। और गाइस हमारे पास है यहां पर ये देखो बहुत ही प्यारा Geometry box. आज से पहले आपने ऐसा Geometry box कभी भी नहीं देखा होगा। मल्टी फंक्शन Geometry box है। अब मैं आपको बताता हूं कैसे। सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे डिज्नी प्रिंसेस बनी हुई है। डिज्नी कार्टून पे, मतलब डिज्नी चैनल पे जितने भी कार्टून आते हैं ना गर्ल वाले, वो सारे यहाँ पर प्रिंट है। इसको मैं यहां से ओपन करूंगा तो गाइज ये एक पियानो बन जाता है जो कि बिल्कुल वर्किंग कंडीशन वाला पियानो है। देखो हमें यहां पर इसके अंदर बैटरी डालनी होती है, तो बैटरी मैंने ऑलरेडी डाल रखी है। और यहां से ऑन ऑफ का बटन है, यहां से ऑन करने के बाद पियानो को आप प्ले कर सकते हैं guys. I think battery down है तो गाइज आपको साउंड ज्यादा नहीं आ रहा होगा। यहां से आप इसके बहुत सारे फंक्शंस को यूज कर सकते हैं, यहां से वॉल्यूम कम ज्यादा कर सकते हैं। गाइज बहुत ही कम साउंड आ रहा है देखो, है ना। साउंड बहुत ही कम आ रहा है, बट गाइस इसका पियानो अच्छे तरीके से वर्क करता है। यहाँ पे इसका स्पीकर लगा, मुझे ना इसके सेल चेंज करने पड़ेंगे, जिसके बाद इसका पियानो अच्छे तरीके से वर्क करेगा। यहाँ पे काफी सारे फंक्शंस है, देखो स्टॉप का है, ये पता नहीं क्या क्या इसके ऊपर लिखा हुआ है, डेमो है, ये वॉल्यूम के बटन है, है ना। तो गाइस पियानो मैं बंद कर देता हूँ, नेक्स्ट वीडियो में ना मैं आपको इसके अंदर बैटरी डाल के इसको अच्छे से यूज करके दिखाऊंगा। यहाँ से मैंने इसे कर दिया बंद और कितनी इजीली ये ओपन हो जाता है ये भी आप देख सकते हैं। ये देखो ऐसे ओपन हो जाता है और ऐसे करके क्लोज हो जाता है। यहां से अगर मैं इसको ओपन करूं तो गाइस ये देखो इसके अंदर आपको कितना ज्यादा स्पेस देखने को मिलता है, जो कि अपने आप में एक क्रेजी बात है। यहां पर पेन पेंसिल कलर होल्डर है, जब आप पेंसिल को इसके अंदर होल्ड कर दोगे ना पेन पेंसिल को, तो वो इधर उधर भागेंगे नहीं, देखो इधर उधर नहीं भागेगा, है ना। तो काफी अमेजिंग बात है। और यहां पर भी स्पेस देखने को मिलता है, यहां पर भी स्पेस देखने को मिलता है। और अगर हम इसको दूसरी साइड से ओपन करें तो गाइस ये देखो यहां पर भी बहुत ज्यादा स्पेस आपको देखने को मिलता है। यहां पर भी आप काफी सारा सामान रख सकते हैं, काफी बड़ा Geometry box है। यहां से इसको ओपन करके देखते हैं गाइस, यहां पर हमें इसके अंदर देखने को मिलता है एक Sharpener. ये देखो इसके अंदर यहाँ पे Sharpener लगा हुआ है, यहाँ पे एक छेद है जिससे आप पेंसिल को शार्प कर सकते हैं। और ये ओपन नहीं होगा शायद, I think guys ये ओपन नहीं होगा। देखो यहां से पेंसिल डाल के आप पेंसिल को शार्प कर सकते हैं। इसको मैं करता हूं बंद और एक ही साइड से ओपन हो रहा है ये यहां से भी ओपन होगा शायद। ये देखो यहां पर आप Eraser रख सकते हैं और यहां पर आपको Sharpener देखने को मिलता है। तो गाइस ये तो काफी प्यारा Geometry box हो गया, मल्टी फंक्शन, जिसके अंदर पियानो, Sharpener, Eraser और बहुत सारा स्पेस आपको देखने को मिलता है। और हमारे पास है यहाँ पर ये देखो टू इन वन या थ्री इन वन चीज, जो कि है गाइस पॉपेट वाला फिडजेट स्पिनर। ये देखो यहां से इसके पार्ट को मैं अलग कर देता हूं, इससे आप चाबी के छल्ले की तरह इसको यूज कर सकते हैं, यहां से आप इसको फिडजेट स्पिनर की तरह यूज कर सकते हैं गाइस। ये देखो ये मुझे फिफ्टी रुपीज के आसपास मिला है और यहां पे इसके अंदर जो पॉपेट है वो भी वर्किंग कंडीशन वाले हैं गाइस, ये देखो है ना। और इसको आप जब फिडजेट स्पिनर की तरह घुमाओगे तो गाइस ये काफी स्मूथली घूम रहा है और बहुत ही ब्यूटीफुल भी दिखाई दे रहा है। ओवरऑल पहले आप इसका डिजाइन देख सकते हैं, ट्रायंगल वाले डिजाइन में, और यहां से आप इसको चाबी के छल्ले की तरह भी यूज कर सकते हैं, देखो है ना। फिफ्टी रुपीज में थ्री इन वन चीज है जो कि मुझे सच में बहुत ही ज्यादा क्यूट लगी। और इसी तरह से गाइस हमारे पास यहाँ पर एक पर्पल कलर का फिडजेट स्पिनर जो कि कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है, है ना। ब्लैक कलर का कॉम्बिनेशन है साथ में। ये मुझे सेवेंटी रुपीज के आसपास मिला और गाइस को मैंने घुमाया तो गाइस आप देख सकते हैं कैसे ये घूम रहा है। और इससे पहले मैंने आपको बहुत सारी वीडियोस में बहुत अलग अलग टाइप के फिडजेट स्पिनर दिखाए हैं जो कि काफी स्मूथ होते हैं और बहुत ही अलग अलग डिजाइन वाले, अलग अलग क्वालिटी वाले होते हैं। ये वाला भी आप देख सकते हैं कैसा दिखाई दे रहा है, ये देखो है ना। इसको मैं घुमा रहा हूं तो गाइस आप देख सकते हैं कितने प्यारे तरीके से घूम रहा है। सो गाइस काफी प्यारा फिडजेट स्पिनर है, बहुत ही कम प्राइस में मिल जाएगा। और हमारे पास है यहाँ पर एक बहुत ही प्यारा यो यो। सो गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पे यो यो, मुझे यो यो चलाना नहीं आता है, है ना। इससे पहले ही मैंने आपको किसी वीडियो में यो यो दिखाया अलग डिजाइन वाला, ये वाला बिल्कुल अलग डिजाइन वाला है। इसको चलाया कैसे जाता है मैं आपको बताता हूँ। देखो यहाँ पे धागे को अपनी उंगली में डालना होता है और इसको कुछ इस तरह से फेंकेंगे, ये देखो तो ये वापिस आ जाता है उड़ के, है ना। और इसका धागा वापिस से लिपट जाता है और इसको दोबारा फेंकेंगे तो गाइस ये वापिस से उठ के आ जाता है। देखो मुझे चलाना नहीं आ रहा है, है ना।
लेकिन मैं आपको बता दूं, मान लीजिए आपने एक बार इसको चला लिया तो दोबारा से आप इसका धागा कुछ इस तरह से लपेटेंगे, है ना, और फिर से आप इसको यूज कर पाएंगे। बट मुझे यूज करना नहीं आता है तो मैं आपको सिर्फ आइडिया दे रहा हूं कि कैसे इसको यूज किया जाता है। अगर आप में से किसी ने योयो चलाया है तो मुझे कमेंट में बताना, ये मुझे पर्सनली बहुत ही ज्यादा पसंद है। ये आपको हंड्रेड रुपीज से कम में आराम से मिल जाएगा। डिजाइन के हिसाब से इसका प्राइस कम ज्यादा हो जाता है। इसको मैं यहां पे रखता हूं। और हमारे पास है यहां पर ये देखो स्पाइडरमैन वाला एक स्पिनर, जिसके अंदर से साउंड भी आता है, लाइट भी जलती है और ये बहुत ही अमेजिंग तरीके से घूमता है। ये देखो, मैं आपको थोड़ा सा करके दिखाता हूं। ये देखो, है ना, इसके अंदर लाइट भी जलती है, साउंड भी आता है। सबसे पहले आप इसका डिजाइन देखो, स्पाइडरमैन वाला डिजाइन है और दोनों साइड से स्पाइडरमैन है गाइस। ये देखो, है ना, ये है इसका लॉन्चर और यहां से हम इसको करेंगे सेट। और मैं आपको थोड़ा सा इसको घुमा के भी दिखाता हूं। यहां पे थोड़ा स्पेस बनाते हैं, देखो, है ना। अब मैं चला के दिखाता हूं इसको। ये देखो, इसके अंदर से साउंड भी आता है, लाइट भी जलती है। और गाइस ये यहाँ पे चीजों से टकरा रहा है। और गाइस आप देख सकते हैं फर्श पे इसकी स्पीड कितनी ज्यादा अमेजिंग है, है ना। दिन में तो आप देख सकते हैं कितना प्यारा ये दिखाई दे रहा है घूमते टाइम, और इसका साउंड भी बहुत ही ज्यादा अमेजिंग है। और गाइस ये देखो, अंधेरे में आप देख सकते हैं स्पाइडरमैन वाला स्पिनर सच में बहुत ही ज्यादा क्रेजी लग रहा है। इसकी लाइटिंग का इफेक्ट आप देख सकते हैं, मुझे नेक्स्ट लेवल दिखाई दे रहा है इसकी लाइटिंग का इफेक्ट, है ना, मजा आ गया। अगर आपको इस तरह के फिडजेट स्पिनर चलाना पसंद है तो कमेंट बताना, ये आपको वन ट्वेंटी रुपीज के आसपास मिल जाएगा। और हमारे पास है यहाँ पर ये देखो एक प्यारा सा पॉपेट कैमरा मैन पाउच। सबसे पहले आप इसका डिजाइन देखो, पॉपेट इसके ऊपर बने हुए और ये कैमरे जैसा दिखाई दे रहा है। बट गाइस ये एक नॉर्मल पाउच है। अब ये पाउच कैसे मैं आपको बताता हूं। देखो यहाँ पर चेन लगी है, यहां से इसको ओपन करेंगे तो गाइस इसके अंदर हमें कुछ देखने को मिलेगा। देखो यहां पर एक स्ट्रैप है और इसके अंदर हमें देखने को मिलता है एक, ये देखो लेंस, ये देखो जो कि दूर की चीजों को पास करने के लिए है। देखो छोटी चीजों को बड़ा देखने के लिए है, ये देखो, है ना। I think इसके ऊपर गंदगी लगी हुई है, मुझे इसको साफ करना पड़ेगा। बट गाइस फिलहाल आप देख सकते हैं लेंस अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है। और छोटे बच्चों को लेंस यूज करना बहुत ही ज्यादा पसंद होता है। अगर आपको भी लेंस यूज करना पसंद है तो कमेंट बताना। इसको मैं साइड में रखता हूं और ये स्ट्रैप लगा के ना मैं इसको आपको पाउच बना के दिखाता हूं कि कैसे आप इसको एक पाउच की तरह या एक पर्स की तरह यूज कर सकते हैं। देखो यहां से हमें लगाना पड़ेगा इसको और दूसरी साइड से भी हमें इसको लगाना पड़ेगा, जिसके बाद गाइस ये बन जाएगा एक पाउच जिसके अंदर आप पैसे वगैरह रख सकते हैं। और इसको आप अपने साथ कैरी करेंगे तो ये बहुत ही ज्यादा अमेजिंग लगेगा। ये देखो ये, और सबसे अमेजिंग बात है, आप इसको कितना भी मोड़ लो, कुछ भी कर लो, ये खराब नहीं होता है। और ये गंदा होने के बाद आराम से क्लीन भी हो सकता है। आप इसको पानी से धोगे तो गाइस ये क्लीन हो जाएगा। ये आपको हंड्रेड से वन फिफ्टी रुपीज के आसपास मिल जाएगा। ऐसे मैंने आपको पहले भी दिखाए हैं, बट गाइस प्राइस के हिसाब से ना इनका डिजाइन कम ज्यादा हो जाता है, क्योंकि डिजाइन जैसा होगा वैसे ही आपको प्राइस मिलेगा। ये आपको हंड्रेड से वन फिफ्टी के आसपास मिल जाएगा। इसको मैं यहाँ पे रख लेता हूँ। और गाइस हमारे पास है यहाँ पर ये देखो कुछ इस तरह का एक हाईलाइटर सेट। और गाइस ये नॉर्मल हाईलाइटर नहीं है, इसके ऊपर बहुत ही प्यारे कार्टून कैरेक्टर बने हुए हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक दो तीन चार पांच छह, छह कलर हमें इसके अंदर देखने को मिलते हैं। हंड्रेड रुपीज इसका प्राइस है। और इसको ओपन करके मैं आपको दिखाता हूं। अगर आप स्टूडेंट हैं तो गाइस ये चीज आपको हंड्रेड परसेंट यूज करनी चाहिए। तो दो तीन निकाल लेता हूं मैं। पहले तो मैं आपको सारे कैरेक्टर दिखाता हूं गाइस, ये सारे कैरेक्टर कैसे दिखाई दे रहे हैं, ये देखो, यहाँ पे आप देख सकते हैं तीन कैरेक्टर इसके अंदर है और तीन कैरेक्टर मेरे हाथ में है। अब ये पता नहीं कौन सा कार्टून है, मुझे इसका आइडिया ज्यादा है नहीं, बट गाइस मैं इसको अच्छे से आपको सेट करके दिखाता हूँ। ये देखो यहाँ से कुछ ऐसा दिखाई देता है और दूसरा वाला कुछ ऐसा और तीसरा वाला कुछ ऐसा दिखाई देता है। अब ये हाईलाइटर वर्क कैसे करते हैं ये भी हम ट्राई करेंगे। तो पहले ये वाला ओपन करते हैं। ये देखो यहाँ से इसको मैं ओपन कर रहा हूं तो गाइस ये देखो यहाँ पर इसके अंदर येलो कलर का हाईलाइटर और यहाँ पर एक ब्लैंक डायरी पे हम इसको यूज करके देखते हैं। ये देखो और गाइस ये नीचे गिर गया, कोई बात नहीं, मैं इसको उठा लेता हूं। ये हमारा हाईलाइटर यहाँ पे चला के देखते हैं। वाओ, ये देखो गाइस हाईलाइटर कितने अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है और जो इसका डिजाइन है वो इसको नेक्स्ट लेवल बना देता है, है ना। और मैं आपको ये वाला यूज करके दिखाता हूं। ये देखो यहां से इसको ओपन करेंगे, इसके ऊपर भी एक कार्टून कैरेक्टर लगा हुआ है, यहां से I think pink colour का है। ये देखो कितने क्रेजी तरीके से ये वर्क कर रहा है। सो गाइस अगर आपको हाईलाइटर यूज करना पसंद है तो कमेंट में बताना। और इतने अलग डिजाइन वाले हाईलाइटर की तो बात ही अलग हो गई गाइज, है ना। टोटल छह हाईलाइटर हमें इस पाउच के अंदर देखने को मिलते हैं। तो वापिस से मैं इसको पाउच के अंदर डाल देता हूं, है ना, और इसको कर देते हैं बंद। और पाउच की क्वालिटी आप देख सकते हैं, डिजाइन आप देख सकते हैं, हंड्रेड रुपीज के आसपास आपको ये आराम से अवेलेबल हो जाएगा। इसको मैं रखता हूं यहां पर। और हमारे पास है यहां पर एक डोरेमोन वाली प्यारी सी Watch जो कि कुछ ऐसी दिखाई देती है, है ना। ये आपको हंड्रेड रुपीज से भी कम में मिल जाएगी और ये कुछ अलग ही डिजाइन वाली Watch है, मैं आपको दिखाऊंगा कैसे। तो पहले मैं इसको करता हूं ओपन और Watch को निकाल लेते हैं बाहर। ये देखो यहां पर आप देख सकते हैं डोरेमोन का पैटर्न बना हुआ है जो कि कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है, है ना। यहां पे आप इसके अंदर टाइम भी देख सकते हैं, बट गाइस I think ना इसकी बैटरी डाउन हो गई है तो गाइस यहां पर इसके अंदर टाइम नहीं दिखाई दे रहा है। लेकिन अगर आप इसको हाथ में पहनोगे तो गाइस ये कुछ ऐसी दिखाई देगी, ये देखो, है ना। यहाँ पे डोरेमोन की पूरी टीम बनी हुई है। ये देखो डोरामी है, नोबिता है, शिजुका है, यहाँ पे डोरेमोन बना हुआ है। पीछे से कुछ ऐसी दिखाई देती है, लेकिन देखो अगर हम इसको हाथ में पहनेंगे तो कुछ ऐसी दिखाई देगी। यहां से दबा देंगे तो ये इसके पैर अंदर चले जाएंगे, ये देखो, और यहां से दबाएंगे तो वापस बाहर आ जाएंगे, देखो अंदर बाहर। टाइम देखना है, मान लो आपने इसको हाथ में पहन रखा, अगर आपको टाइम देखना है तो इसको दबाओगे तो कुछ इस तरह से टाइम आप देख सकते हैं। बट फिलहाल यहाँ पे स्क्रीन में टाइम नहीं दिखाई दे रहा क्योंकि गाइस इसकी बैटरी डाउन हो गई है। और ये Watch आपको हंड्रेड रुपीज से कम में आराम से अवेलेबल हो जाएगी। इसको मैं यहाँ पे रख लेता हूँ। और गाइस मैं आपको दिखाता हूँ कुछ अलग चीज। ये देखो हमारे पास है यहाँ पर एक प्यारा सा बारबी वाले डिजाइन वाला Eraser का सेट, जिसके अंदर आपको एक दो तीन चार पांच छह सात सात अलग अलग डिजाइन वाली Eraser देखने को मिलने वाली है। तो पहले मैं इसको करता हूं ओपन और देखते हैं गाइस इरेजर्स एक्चुअल में कैसी दिखाई देती हैं। तो गाइस ये देखो फैशन गर्ल यहाँ पे लिखा हुआ है, थिंक पिंक लिखा हुआ है, ये पूरा इसका कागज है, इसको मैं यहाँ पे रख लेता हूं। और जो हमारी इरेजर्स हैं उसको भी निकालेंगे बाहर। ये देखो ये है हमारी इरेजर्स, जिनका डिजाइन आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा सा है। यहाँ पे देखो एक अंगूठी है, ये देखो ये एक अंगूठी है जिसको उंगली में पहनेंगे तो गाइस ये कुछ ऐसी दिखाई देगी, ये देखो, है ना, बहुत ही प्यारी लग रही है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये कुछ इस तरह की कैप है, है ना। डॉल की कैप है ये, जो कि काफी प्यारी और काफी क्यूट सी लग रही है येलो कलर में, ये देखो। और यहाँ पे देखो गले में लगाने वाला एक रिबन है, इसको क्या बोलते हैं मुझे नहीं पता, बट गाइस ये एक Eraser है। और यहाँ पे एक लिपस्टिक है, ये देखो बहुत ही प्यारी सी लिपस्टिक है। और एक कॉम्ब है, ये देखो, जिससे बालों को कॉम्ब किया जा सकता है। और ये भी एक Eraser है, ये देखो गाइस, ये बहुत ही नेक्स्ट लेवल चीज है, क्योंकि जो इसके अंदर डिजाइन है ना Eraser के, ये मुझे बहुत ज्यादा पसंद आ रहे हैं गाइस। ये देखो ये हील्स हैं, मतलब जूते लग रहे हैं मुझे गर्ल्स वाले, है ना। और यहाँ पे आप देख सकते हैं हार्ट वाले शेप वाली Eraser भी, इसके ऊपर लव लिखा है। टोटल हमें इसके अंदर एक दो तीन चार पांच छह सात, सात अलग अलग डिजाइन वाली Eraser इसके अंदर देखने को मिलती है। और जिसकी पैकिंग आप देख सकते हैं बहुत ही प्रीमियम इसकी पैकिंग है। तो इसको मैं रख लेता हूं यहां पर। और गाइज हमारे पास है यहां पर एक बहुत ही प्यारी सी रिमोट कंट्रोल कार। सबसे पहले आप इस कार का डिजाइन देखो, नेक्स्ट लेवल इसका डिजाइन है। हजार से बारह सौ रुपए के आसपास आपको ये मिल जाएगी। ये देखो इसके टायर्स आप देख सकते हैं, वाओ कितना प्रीमियम इसका डिजाइन है, है ना। और गाइस ड्रिफ्ट वाली कार है ये, इसकी स्पीड भी बहुत ही अच्छी है, मैं आपको दिखाऊंगा कैसे, है ना। कार का लुक आप देख सकते हैं सामने से कितना प्रीमियम लग रहा है, सुपर कार जैसा इसका डिजाइन है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना प्यारा डिजाइन बना हुआ है। टायर्स आप देख सकते हैं, इसके अंदर ना बैटरी है चार्जेबल, जिसको आप चार्ज कर सकते हैं। और गाइज ये है इसका रिमोट कंट्रोल, जिसके अंदर मैंने दो बैटरी ऑलरेडी डाल दी है। और इसका बॉक्स मैं आपको दिखाता हूं, ये है इसका बॉक्स, ये देखो चार्जिंग केबल हमें इसके अंदर देखने मिलता है, चार्जिंग केबल यहाँ पर रखा हुआ है। स्पीड रेसिंग यहाँ पे लिखा हुआ है। ये आपको अलग अलग कलर में अवेलेबल हो जाएगी, मैं आपको कलर दिखाता हूँ। ये देखो मेरे पास यहाँ पे येलो कलर है, ये रेड कलर और ब्लू कलर में भी आपको अवेलेबल हो जाएगी, है ना। One is to sixteen scale वाली ये कार है। और गाइज आप देख सकते हैं काफी कुछ इसके बॉक्स के ऊपर लिखा है कि कैसे कैसे आप इसको यूज कर सकते हैं, है ना। तो जल्दी से मैं आपको इसको ऑन करके दिखाता हूँ कि गाइज ये सुपर कार हमारी कैसे वर्क करती है। देखो यहाँ पे ऑन ऑफ का बटन है, इसको मैं ऑन करता हूँ। ये देखो ऑन होने के बाद ये गाइज इसके अंदर कोई लाइट वाइट नहीं जल रही है, बट कोई बात नहीं। ये है इसका रिमोट कंट्रोल, और रिमोट कंट्रोल की आप क्वालिटी देख सकते हैं, ये देखो कितनी औसम है। यहाँ पे बड़ा सा एंटीना लगा हुआ है, यहाँ पे इसके आगे पीछे और लेफ्ट राइट के बटन है। देखो यहां से मैं इसको यूज करके दिखाता हूँ, ये देखो, ये देखो यहां से मैं इसको आगे भगा रहा हूं तो ये आगे चल रही है, यहां से ये पीछे चलेगी और इन वाले बटन से लेफ्ट राइट होगी गाइज। ये देखो ये राइट हो रही है, अब ये लेफ्ट होगा गाइज, ये देखो, है ना, ये देखो। तो गाइस ये बहुत ही प्यारी कार है और उसकी स्पीड देखो गाइस, आप साउंड आप सुन सकते हैं, बहुत ही क्रेजी है। मुझे गाइस ये पर्सनली बहुत ही ज्यादा पसंद आई इसके डिजाइन की वजह से। तो चलो इसको फर्श पे चला के देखते हैं। सो गाइस ये देखो फर्श पे रखने के बाद कार का डिजाइन आप देख सकते हैं, बहुत ही ज्यादा क्रेजी लग रहा है। और गाइस सच में कार बहुत ज्यादा ब्यूटीफुल दिखाई दे रही है। और ये है इसका रिमोट कंट्रोल। तो चलो गाइस इसको चला के देख लेते हैं। और गाइस ये देखो जैसे ही मैंने बटन दबाया गाइस आप कार का पिकअप देखो, आगे और पीछे बहुत ही ज्यादा स्पीड से भागती है गाइस, और ये ड्रिफ्ट भी करती है। ये देखो गाइस, वाओ, इसको इंडोर में मैंने चलाया बहुत ही कम स्पेस में, बट इसे चलाने में काफी ज्यादा मजा आया। मैं एक हाथ से रिमोट पकड़ के चला रहा हूं, अगर दोनों हाथ से चलाऊंगा ना तो गाइस ये बहुत ही अमेजिंग तरीके से परफॉर्म करेगी। मैंने एक ही हाथ से रिमोट से इसको चलाया तो गाइस आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से वर्क कर रही है। और गाइस इसकी स्पीड और इसका पिकअप मुझे सच में बहुत ही ज्यादा अमेजिंग लगा। और गाइस जो इसका डिजाइन है वो तो नेक्स्ट लेवल है ही। और गाइस आप इसकी परफॉर्मेंस भी देख सकते हैं, बहुत ही ज्यादा अमेजिंग है।
स्पीड सच में काफी ज्यादा अमेजिंग है इसकी। सो गाइस अगर आपने कभी इस तरह की रिमोट कंट्रोल कार चलाई है जो कि बहुत ही अमेजिंग डिजाइन के साथ आती है तो कमेंट में जरूर बताना और वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। सो गाइज आपने देखा कि हमारी रेसिंग कार कितनी ज्यादा अमेजिंग है। हजार रुपए से बारह सौ रुपए के आसपास आपको मिल जाएगी। डिजाइन आप देख सकते हैं कितना नेक्स्ट लेवल है, है ना। सो गाइस इसको चलाने में मुझे पर्सनली बहुत ही ज्यादा मजा आया। इसको मैं यहां पे रख लेता हूं। और गाइज हमारे पास है यूनिकॉर्न वाला एक प्यारा सा पाउच जो कि कुछ ऐसा दिखाई देता है, है ना। ऐसे पाउच आपको हंड्रेड रुपीज के आसपास आराम से अवेलेबल हो जाएंगे। डिजाइन आप देख सकते हैं, यहाँ पे यूनिकॉर्न का पैटर्न बना हुआ है। यहाँ से अगर आप इसको ओपन करोगे तो गाइज ये देखो, यहाँ पर आपको स्पेस देखने मिलता है। यहाँ पे चैन है, चैन को ओपन करके देखते हैं। ये देखो चैन को मैंने ओपन किया तो गाइज ये देखो यहाँ पर इसके अंदर बहुत ज्यादा स्पेस है। इनके अंदर ना गाइज फोम डाल रखी होती है ताकि आपके पाउच पिचके ना, बट आप इसको निकालने के बाद जब इसके अंदर सामान रखेंगे तो गाइज आपको इसके स्पेस का अंदाजा हो जाएगा। यहां से मैं इसको वापस चिपकाता हूं और यहां पर भी एक चैन लगी हुई है, इसको भी ओपन करेंगे तो गाइज ये देखो यहां पर भी इसके अंदर बहुत ज्यादा स्पेस है। ये देखो मतलब इसके अंदर आप इतना ज्यादा सामान रख सकते हैं कि गाइज आपको मजा ही आ जाएगा। तो इसको मैं कर लेता हूं बंद और आप इसका ओवरऑल डिजाइन देख सकते हैं कैसा ये दिखाई दे रहा है। तो गाइस ये पाउच मुझे बहुत ही ज्यादा पसंद आया। प्राइस भी इसका कम है, हंड्रेड रुपीज के आसपास आपको ये अवेलेबल हो जाएगा। इसको मैं यहां पे रख लेता हूं। और गाइस लास्ट में हमारे पास दो पाउच हैं बुलडोजर बाबा इनाम वाले। देखो बुलडोजर बाबा यहाँ पे लिखा हुआ है, है ना। पांच रुपए का ये पाउच है, इसके अंदर भी इनाम निकलते हैं। तो गाइस इसको भी ओपन करते हैं और देखते हैं गाइस हमें क्या देखने को मिलता है इसके अंदर से। यहाँ पे लिखा है free gift inside luck by chance. अगर आपका लक अच्छा होगा तो ही आपका गिफ्ट निकलेगा। पांच रुपए इसका प्राइस है। तो ओपन करते हैं गाइस। जी मैंने इसको फाड़ लिया है और देखते हैं गाइस इसके अंदर हमें क्या देखने को मिलता है। गाइस इसके अंदर है कुछ, ये देखो इसके अंदर दो दो टॉय निकले हैं छोटे छोटे से, देखते हैं क्या है। एक तो गाइस कुछ इस तरह का स्पिनर निकला है, ये देखो, वाओ बहुत ही क्यूट लग रहा है। और इसके अंदर भी एक टॉय है, इसको भी निकालते हैं बाहर। ये देखो बच्चों के खेलने के लिए एक छोटा सा वाइपर निकला, ये देखो पानी साफ करने वाला वाइपर। तो गाइस एक पाउच के अंदर से हमें कुछ इस तरह के दो गिफ्ट निकले हैं। तो गाइस ज्यादा मजा नहीं आया क्योंकि सिर्फ दो ही गिफ्ट निकले हैं। कोई बात नहीं, एक और पैकेट पड़ा है, इसको भी ओपन करके देखते हैं इसके अंदर क्या निकलता है। नाम भी इसका बहुत ही अमेजिंग है, बुलडोजर बाबा। तो इसको मैंने कर लिया ओपन और गाइस ये देखो इसके अंदर भी गाइस हमें दो दो चीजें देखने को मिलती हैं। एक तो गाइस ये है खाने वाली कैंडी है इसके अंदर, और एक छोटा सा बलून है, इसको भी बाहर निकाल लेते हैं, फाड़ लेते हैं गाइस इसको। ये देखो यहाँ पे एक छोटा सा बलून देखने को मिलता है पिंक कलर का। तो गाइस एक तो बलून निकला और खाने वाली कैंडी है इसके अंदर, और यहाँ पे एक छोटी सी टॉय कार निकली है। ये देखो ये एक छोटी सी टॉय कार जो कि कुछ ऐसी दिखाई दे रही है। वाह यार, तो काफी अमेजिंग चीज है। सो गाइस आप देख सकते हैं बहुत सारी चीजें मैंने आपको इस वीडियो में दिखाई हैं और कुछ चीजें नहीं दिखाई हैं वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा। अगर आप चाहते हैं कि आपको बहुत सारी वीडियो ऐसी देखने को मिले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक भी करना। सो गाइस मिलते हैं नई वीडियो में अमेजिंग अनबॉक्सिंग के साथ, तब तक के लिए thank you and bye bye guys.